अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज हम पढ़ेंगे topic number 12.3 image location by spherical mirror formula. ठीक है, तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। जी, topic number 12.3 image location by spherical mirror formula. हम थोड़ा सा कल का lecture रिकॉल करते हैं। कल हमने Spherical मिरर्स के बारे में पढ़ा था, उसमें हमने Spherical मिरर्स की दो टाइप स्टडी की थी, एक थी कनकेव मिरर और एक है कन्वेक्स मिरर। इन दो मिरर्स में हम बेसिकली इनका फंक्शन क्या होता है कि ये कोई भी इमेज डेवलप करते हैं। ठीक है, कि हम कोई भी ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज जो है वो डेवलप हो जाएगा, लेकिन अब इन दोनों की प्रॉपर्टीज थोड़ी सी डिफरेंट थी। ठीक है, कि लाइक हमने बात की कि कनकेव मिरर जो है वो इनर साइड उसकी रिफ्लेक्टिंग होती है, ठीक है, और कन्वेक्स मिरर जो है उसकी आउटर साइड रिफ्लेक्टिंग होती है। ठीक है, इसी तरह हमने पढ़ा था कि कनकेव मिरर में जो साइज ऑफ इमेज है, जो इमेज डेवलप होता है, जो साइज ऑफ इमेज है वो डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट की पोजीशन पे, कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है। ठीक है, सिमिलरली अगर हम कन्वेक्स मिरर की बात करें तो उसमें हमने पढ़ा था कि साइज ऑफ इमेज जो है वो हमेशा स्मॉलर होगा हमेशा ऑब्जेक्ट के साइज से। ठीक है, और थर्ड चीज हमने एक और स्टडी की कि कनकेव मिरर में इमेज जो है वो इन्वर्टेड होता है और रियल होता है, और कन्वेक्स मिरर में इमेज जो है वो वर्चुअल होता है और इरेक्ट होता है। ठीक है, अब मैं आपसे क्वेश्चन ये करता हूं कि हमें कैसे पता चलेगा किसी भी जगह कोई इमेज बन रहा है, ठीक है, किसी कोई ऑब्जेक्ट का इमेज बन रहा है, हम किस तरह से ये बता सकते हैं कि आपका इमेज रियल है, वर्चुअल है, इन्वर्टेड है या इरेक्ट है। ठीक है, आपके इमेज का साइज क्या है, ठीक है, आपका इमेज का साइज स्मॉलर है या आपके इमेज का साइज जो है वो लार्जर है। ठीक है, आप जो जो मिरर आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो मिरर कौन सा है, वो कनकेव है या कन्वेक्स है। ठीक है, अच्छा, अब इन क्वेश्चंस के आंसर आप इस तरह से कर सकते हैं। इसका एक मेथड है ग्राफिकल मेथड, या फिर एक और मेथड है that is ray diagram method. ठीक है, आप इन दो मेथड से आप इन सारे क्वेश्चंस का आप आंसर कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन अब अगर हम थोड़ा सा आगे जाएं तो एक और मेथड है दैट इज मिरर फॉर्मूला। ठीक है, मिरर फॉर्मूला, और ये थोड़ा सा आसान भी है, ठीक है, जिससे आप इन सब चीजों के आप आंसर कर सकते हैं। ठीक है, अब इसकी अगर हम डेफिनेशन स्टडी करें, mirror formula is the relationship between object distance P image distance Q from the mirror and focal length F of the mirror. ठीक है, तो Mirror's Formula बेसिकली क्या है, ये रिलेशनशिप है तीन क्वांटिटीज का। फर्स्ट है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जिसको हम P से डिनोट करते हैं, सेकंड इज इमेज डिस्टेंस जिसको हम Q से डिनोट करते हैं, and the third one is focal length जिसको हम F से डिनोट करते हैं। ठीक है, अब इसका हम फॉर्मूला स्टडी करें, that is 1 over F is equals to 1 over P plus 1 over Q। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे ये इमेज डिस्टेंस क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है, ऑल्दो फोकल लेंथ हम कल स्टडी कर चुके थे, ठीक है, इसके बारे में आपको पता होगा, लेकिन इन दो चीज़ों के बारे में आप सोच रहे होंगे ये चीज़ें क्या हैं। ठीक है, अब हम नेक्स्ट बोर्ड पर चलते हैं इस फॉर्मूले को फर्दर स्टडी करने के लिए। जी, तो हमने फॉर्मूला स्टडी कर लिया, that is 1 over F is equals to 1 over P plus 1 over Q। ठीक है, अब बात करते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बेसिकली क्या है, ठीक है, उससे पहले मैं एक डायग्राम ड्रॉ करता हूं, जैसे कि आपको यहां पर एक मिरर नजर आ रहा है। ठीक है, अब ये मिरर कौन सा है, आउटर साइड रिफ्लेक्टिंग है, दैट्स मीन कि ये कन्वेक्स मिरर है। ठीक है, अब ये कन्वेक्स मिरर है, यहां पर मैंने एक ऑब्जेक्ट मैंने प्लेस कर दिया है। ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है। अच्छा, अब इसका इमेज किस तरह से बनेगा, क्योंकि कन्वेक्स मिरर है तो इसमें जो है वो डाइवर्जिंग रेज होती हैं, तो ये सब क्या हो गई हैं, अब रिफ्लेक्ट बैक हो गई हैं। अच्छा, अब बात ये है कि ये तो किसी भी पॉइंट पर आकर नहीं मिलेंगी, जब किसी पॉइंट पर आकर नहीं मिलेंगी तो ऑब्वियसली इमेज डेवलप नहीं होगा। तो इस केस में हम करते क्या हैं, हम इसका इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करते हैं जिस पेज पर रिफ्लेक्ट बैक हो रही हैं। ठीक है, वहाँ से हम इस तरह से हम इमेजिनरी लाइंस को ड्रॉ करते हैं। ठीक है, तो अब ये जहाँ पर ये सब मिल जाती हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम कहते हैं कि हमारा इमेज जो है वो बन गया है। ठीक है, अब लेट्स सपोज कि ये आपका इमेज जो है वो यहाँ पर बन गया है। ठीक है, अब ये जो आपका इमेज यहाँ पर डेवलप हुआ है, ठीक है, अब हम आते हैं ऊपर डेफिनेशंस पे। Object distance P, it is the distance of object from pole. Object यहां पर है और पोल कहां होता है, मिरर के सेंटर में यहां पर होता है।
पोल, ठीक है। तो ये पोल से लेकर यहां तक का ये जो पूरा फासला है, ये फासला कहलाता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पी, ठीक है। ये जो डिस्टेंस बन रहा है ऑब्जेक्ट से लेके पोल तक का, ये डिस्टेंस कहलाता है पी, ठीक है। अब हम अगर बात करें इमेज डिस्टेंस की, Q, distance of image from pole, ठीक है। अगर हम इमेज की बात करें तो इमेज का डिस्टेंस जो है वो ऑब्वियसली ये यहाँ से लेकर ये इतना डिस्टेंस बन रहा है पोल तक का, ठीक है। So this is the distance of image, ठीक है, फ्रॉम पोल, जिसको हम क्यू से डिनोट करते हैं। क्लियर, ठीक है, समझ आ गई आपको। पोल से लेके इमेज तक का जो डिस्टेंस होगा, फासला जो होगा, that is Q, ठीक है। अब हम बात करें अगर फोकल लेंथ की, it is a distance of principal focus from pole. तो let's suppose अगर हमारी यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस अगर मैं ड्रॉ करूँ तो ये एक प्रिंसिपल एक्सिस है जिसके ऊपर यहाँ पर सेंटर ऑफ कर्वेचर है और let's suppose कि ये मेरा प्रिंसिपल फोकस है, ठीक है। तो अब इस प्रिंसिपल फोकस जिसको हम एफ से डिनोट करते हैं, अब ये प्रिंसिपल फोकस से लेकर पोल तक का ये जो डिस्टेंस होगा, this distance is called focal length, ठीक है। क्लियर, I hope आपको ये समझ आ गया होगा कि इमेज डिस्टेंस पी, अ, क्यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पी क्या है और फोकल लेंथ एफ क्या है, ठीक है। जिन तीन क्वांटिटीज को मिलाकर हम मिरर फॉर्मूला बनाते हैं, that is one over F is equals to one over P plus one over Q, ठीक है। ये वो फॉर्मूला है जो आपके हर क्वेश्चन का आंसर करता है कि आपका मिरर जो है वो कौन सी टाइप का है, आपका इमेज जो है वो किस तरह डेवलप हो रहा है, ठीक है, इमेज का साइज क्या है, ठीक है, उसकी नेचर क्या है। तो ईच एंड एवरी क्वेश्चन जो भी मिरर से रिलेटेड हैं वो आप मिरर फॉर्मूला को इस्तेमाल करके आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। अब हम फर्दर स्टडी करते हैं इसको और हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। अच्छा, अब हमने फॉर्मूला तो स्टडी कर लिया, ठीक है। अब बात यह है कि फॉर्मूले का आपको पता चल गया कि इसमें एफ क्या है, पी क्या है, क्यू क्या है, लेकिन अब इस फॉर्मूले से आप ये कैसे बताएंगे कि आपकी, अ, जो भी इमेज है उसकी नेचर क्या है, ठीक है। उसके लिए हम यूज करते हैं साइन कन्वेंशंस, ठीक है। अब अगर हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पी जो कि अगर पॉजिटिव में आ रहा होगा, ठीक है, तो हम कहेंगे कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो रियल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका जो भी है अगर वो पॉजिटिव वैल्यू में है तो हम कहेंगे वो रियल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। एंड इन that case अगर आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव है तो हम कहेंगे वो वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। क्लियर। Now image distance Q, अगर आपका इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव आ जाता है तो हम कहेंगे आपका इमेज जो है वो रियल इमेज है, ठीक है। अगर आपका इमेज डिस्टेंस नेगेटिव होता है तो हम कहेंगे वो वर्चुअल इमेज है, अब बात करें फोकल लेंथ की, अगर आपका फोकल लेंथ पॉजिटिव आ जाता है तो हम कहेंगे कि वहां पर कनकेव मिरर है, ठीक है। अब अगर आपका फोकल लेंथ नेगेटिव आ जाता है तो हम कहेंगे वहां पर कन्वेक्स मिरर है, ठीक है। अब ये चीज अंडरस्टूड होनी चाहिए। अगर तो हम कन्वेक्स मिरर की बात कर रहे हैं that's mean वहां पर फोकल लेंथ क्या होगा, नेगेटिव होगा। अगर हम कनकेव मिरर की बात कर रहे हैं तो वहां पर फोकल लेंथ क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। ये चीज आपने अगर जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे या एग्जांपल सॉल्व करेंगे तो ये चीज आपने उन न्यूमेरिकल्स और एग्जांपल्स में आपने खुद आइडेंटिफाई करनी है कि वहां पे हम मिरर कौन सा यूज कर रहे हैं। क्लियर? ठीक है, I hope आपको ये पूरा टॉपिक समझ आ गया होगा, ठीक है। अब इन साइन कन्वेंशंस के थ्रू आप जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आप उनका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये lecture क्लियर हो गया होगा। अब हम, अ, साथ ही इसमें एक्टिविटी दी गई है that is 12.3, ठीक है। उसमें ये कहा गया है कि एक आप स्पून लें, स्पून की जो अंदर वाली साइड होती है that is like, अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो ठीक है। अब ये जो अंदर वाली साइड है, अब ये साइड बनती है कौन सा, किस टाइप का मिरर बन जाता है इससे, ठीक है, लाइक इससे कनकेव मिरर जो है वो बन जाता है, ठीक है। अब वो कहता है कि कनकेव मिरर स्पून जो है वो लाइक कनकेव मिरर के तौर पे यहाँ पे एक्ट कर रहा है, ठीक है। अब वो कहते हैं कनकेव मिरर में let's suppose आप यहाँ पर कोई भी एक, अ, ऑब्जेक्ट रख देते हैं, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट जो है यहाँ से इसकी लाइट रेज पास होंगी, यहाँ पे स्ट्राइक करके जहाँ पर इसका, अ, इमेज जो है, जहाँ पर कोई भी, कोई भी चीज़ रखनी जिसके ऊपर इमेज जो है वो डेवलप हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर इमेज डेवलप हो जाएगा। अब बेसिकली आपने यहाँ बताना ये है कि ऑब्जेक्ट का पोल तक से डिस्टेंस कितना है, ठीक है, और पोल से लेकर इमेज तक का डिस्टेंस कितना है, that is Q, ठीक है। ये चीज क्या थी, पी, और ये है क्यू। इन दो के आंसर्स आप यहाँ से कर सकते हैं और इस दो के आंसर्स करने के बाद आपने मिरर फॉर्मूला को यूज करके आपने फोकल लेंथ भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं और फोकल लेंथ फाइंड आउट करने के बाद आप ये, ये भी बता सकते हैं कि आपका वहाँ पे मिरर जो यूज हो रहा था वो कौन सा था, ठीक है। ऑल्दो हमें पता है कि यहाँ पे कनकेव मिरर यूज हो रहा है, ठीक है, लेकिन आप फोकल लेंथ फाइंड आउट करके भी आप बता सकते हैं कि आपका मिरर कौन सा है, ठीक है। तो वो प्रूव हो जाएगा मैथमेटिकली, ठीक है। अब अगर हम साथ एग्जाम्पल स्टडी करें 12.1, a convex mirror is used to reflect light from an object placed 66 meter in front of the mirror. The focal length of the mirror is 46 centimeter. Find the location of image.
अब यहाँ वो बात कर रहा है कन्वेक्स मिरर की। तो मैंने आपसे ये कहा था कि जब हम साइन कन्वेंशन पढ़ रहे थे, अब कन्वेक्स मिरर में फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है या नेगेटिव होती है? तो यस, कन्वेक्स मिरर में फोकल लेंथ क्या है हमारी, नेगेटिव है, ठीक है। तो अब अगर मैं इसका डाटा लिखूंगा, ठीक है, तो डाटा में मुझे पहले तो ऑब्जेक्ट का दिया गया है कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस जो है वो 66 मीटर है, ठीक है। So object distance P and it is 66 centimeter and the focal length F it is 46 centimeter। तो अब क्योंकि कन्वेक्स मिरर है तो यहाँ पे हमारा फोकल लेंथ जो है वो नेगेटिव होगा, ठीक है। और आपने फाइंड क्या करना है, आपने फाइंड करना है, अ, location of image which is Q, ठीक है। अब ये क्यू आपने फाइंड करना है, इसको फाइंड करने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। जी, तो अब आपको पता होना चाहिए कि आपका जो मिरर फार्मूला है वो क्या है, ठीक है। तो इसमें हम by using mirror formula which is 1 by F is equals to 1 by P plus 1 by Q। अब क्योंकि आपको यहाँ पर Q चाहिए, ठीक है, तो उस 1 बाय P को हम इस तरफ लेकर आ जाएंगे। यहाँ पर ये वैल्यू पॉजिटिव में है तो ये उधर आके क्वांटिटी नेगेटिव में हो जाएगी, तो 1 बाय क्यू का फॉर्मूला बन जाएगा 1 by F minus 1 by P, ठीक है। अब अगर हम इसमें वैल्यूज पुट करें तो 1 by Q is equals to F की वैल्यू है माइनस फोर्टी सिक्स, पी की वैल्यू है सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब अगर हम इन दोनों को फर्दर सॉल्व करें तो 1 बाय क्यू का आंसर आ जाएगा 1 ओवर माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको मैं अगर दोनों को ऊपर लेकर चला जाऊं तो Q is equals to हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर। तो ये आ गया आपका location of image that is Q and its value is minus twenty seven centimetre, ठीक है। अब अगर यहाँ पे बात की जाए नेगेटिव साइन की, ठीक है, तो नेगेटिव साइन शोज, यहाँ आप रिजल्ट में लिख सकते हैं कि negative sign shows that image is virtual, ठीक है। इमेज जो है वो वर्चुअल है एंड वर्चुअल मींस कि आपका इमेज जो है वो बिहाइंड द मिरर है, ठीक है, मिरर के पीछे जो है वो इमेज बन रहा है, दैट्स वाई हम उसे कहेंगे कि वो इमेज वर्चुअल है। क्लियर। अब एग्जांपल नंबर 12.2 स्टार्ट करते हैं। An object is placed 6 centimetre in front of a concave mirror that has focal length 10 centimeter. Determine the location of the image. अब यहाँ पर बात वो कर रहा है कंकेव मिरर की। तो हमने लास्ट बोर्ड पर स्टडी किया था कि जब कंकेव मिरर होगा तो कंकेव मिरर में आपकी फोकल लेंथ जो है वो हमेशा पॉजिटिव होगी। तो अगर हम इसका हम डाटा लिखें, ठीक है, तो डाटा में आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है, ठीक है, and it is P and its value is 6 centimetre, ठीक है, आपको फोकल लेंथ दी गई है एफ और ये है 10 सेंटीमीटर। तो क्योंकि कंकेव मिरर है, ठीक है, तो कंकेव मिरर में जो हमारी फोकल लेंथ होती है उसको हम पॉजिटिव कंसीडर करते हैं और लोकेशन ऑफ इमेज आपने फाइंड करनी है, दैट मीन क्यू आपने फाइंड करना है, ठीक है, बिल्कुल सेम एज इट इज हम by using mirror formula, and mirror formula होता है 1 by F is equals to 1 by P plus 1 by Q. आपने 1 बाई क्यू फाइंड करना है, मतलब क्यू आपने, आपने फाइंड करना है, तो इस क्वांटिटी को हम इस तरफ लेकर आ जाते हैं, यहाँ पर ये प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगी, तो 1 बाई क्यू का फॉर्मूला बन जाएगा 1 by F minus 1 by P, ठीक है। Now you just have to place the values. 1 by Q is equals to 1 by F की वैल्यू है 10 माइनस 1 बाई पी की वैल्यू है 6, ठीक है। अब अगर हम इसको फर्दर सॉल्व करें तो ये आ जाएगा 1 बाय माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। अब इन दोनों को मैं अगर ऊपर लिख दूं तो Q is equals to minus fifteen centimetre, ठीक है। तो ये आ जाएगी लोकेशन ऑफ इमेज जो है minus fifteen centimetre, and again, again we can write the negative sign shows that image is virtual, and virtual means कि आपका जो इमेज है वो बिहाइंड द मिरर है, वो मिरर से पीछे बन रहा है, तो हम कह सकते हैं दैट इमेज इज वर्चुअल। ठीक है, आई होप आपको ये दोनों एग्जाम्पल समझ आ गई होंगी। ठीक है, नेक्स्ट lecture तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।